आज की जो मेरी वीडियो है फ्रेंड्स, बहुत ही खास इंग्रेडिएंट के बारे में है। एक बार हम उसे अपने खाने बनाते टाइम में भी इस्तेमाल करते हैं, बट उसके और क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं, specially when it comes to your health and beauty benefits, तो हम उसके बारे में थोड़ा सा कम जानते हैं। मैं आपको जो सौंफ होता है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं Fennel सीड्स भी बोलते हैं इंग्लिश में, आज मैं आपको उसके बेनिफिट्स के बारे में बताने वाली हूँ। तो मेरी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anushka and welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं सौंफ के बारे में। फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊंगी कि उसके क्या क्या हेल्थ और ब्यूटी बेनिफिट्स होते हैं, क्योंकि मैं उसको यूज़ कर रही हूँ, लगभग एक महीना हो गया है मुझे उसको यूज़ करते हुए। बहुत सारे उसके बेनिफिट्स होते हैं और मैं खुद अपनी स्किन में और अपनी हेल्थ में वो चेंजेस देख रही हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ भी ये सब चीज़ें आज शेयर करूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरी आज की वीडियो की। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि जो सौंफ होता है, बहुत सारे विटामिन्स होते हैं उसके अंदर और उसका जो एंटीऑक्सीडेंट नेचर होता है, it's also inflammatory in nature. तो digestion से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं, हमेशा जो छोटे बच्चे तक होते हैं, जो न्यू बॉर्न बेबीज होते हैं, उनको भी सौंफ का पानी दिया जाता है ताकि उनका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहे। आप में से बहुत लोग ये नहीं जानते होंगे शायद कि जो आपके cholesterol लेवल्स होते हैं उनको भी कंट्रोल करने में सौंफ बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। और साथ ही साथ आप अगर इसको सही तरीके से और सही मात्रा में अपनी डाइट में इंक्लूड करोगे तो ये आपके लिए हेल्थ के साथ साथ ब्यूटी बेनिफिट्स भी लेकर आता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरी आज की वीडियो की। अब फ्रेंड्स देखिए, जो सौंफ होता है अगर आप उसको सही मात्रा में इंटेक करते हो बॉडी के अंदर या आप उसको अपने फेस पर लगाते हो तो बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट होता है फ्रेंड्स कि इसके अंदर ना एंटी एजिंग फॉर्मूलाज होते हैं, बहुत सारे विटामिन होते हैं इसके अंदर, तो आपकी स्किन हमेशा यंग लगेगी। स्किन टाइटनिंग इफेक्ट ये आपकी स्किन में लेकर के आता है। सबसे पहले जिन लोगों को फ्रेंड्स पफ्ड आईज जो हम बोलते हैं ना, आंखों के नीचे इस एरिया में थोड़ा सूजन रहता है, कुछ रहता है, तो इसके बहुत ही ज्यादा कूलिंग इफेक्ट्स होते हैं। चाहो तो इसको हनी और थोड़ा सा योगर्ट लेके जो सौंफ का पाउडर होता है, अगर आप उसको मिक्स करके एक मास्क बनाओगे और आप उसको इस वाले एरिया पे लगाओगे, चाहो तो पूरे फेस पर भी आप लगा सकते हो, आपकी पफ्ड आईज की प्रॉब्लम चली जाएगी। अगर आपको Acne की प्रॉब्लम होती है वो चला जाएगा। ऑयल कंट्रोल करने में स्किन का ये बहुत ज्यादा हेल्प।
तो मास्क बनाने के लिए फ्रेंड्स देखिए, मैं यहाँ पर सौंफ को मिक्सी में पीस कर उसका पाउडर बना रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो चम्मच योगर्ट। अगर योगर्ट नहीं है तो आप हंकर्ड का इस्तेमाल कर सकते हो। और फिर उसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब हनी। बस अब इन तीनों चीज़ों को आप फटाफट से मिक्स कर लीजिए और आपका मास्क बनके तैयार हो जाएगा। आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार अपने फेस पर लगाइए और फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स तक इसको ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। And after that you can wash it with normal water.
उसके अलावा फ्रेंड्स, ये जो आपका Hair fall की प्रॉब्लम होती है उसको फाइट करने में हेल्प करता है।
इसके लिए फ्रेंड्स आपको लेना है एक पैन और उसके अंदर डालना है तकरीबन एक आ, कप के करीब पानी। उसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच सौंफ और उसको बॉईल करने के लिए छोड़ दिया है। पाँच मिनट बॉईल होने के बाद इसका कलर चेंज हो जाएगा और आप इसको स्ट्रेन करके इस तरीके से रख सकते हो। कूल डाउन होने के बाद आप अपने शैम्पू और कंडीशन किए हुए बालों पर इसको डाल सकते हो, इफेक्ट बहुत अच्छा रहेगा।
आप इसको रेगुलर बेसिस पे यूज करो friends, you will see sudden changes with your hair fall. Hair fall एकदम से बंद हो जाएगा। बहुत ही आ, मतलब स्पेशल नुस्खा है फ्रेंड्स ये Hair fall को कम करने का। और जब मैं हमेशा तो नहीं बट या जब वेदर चेंज होता है तो मैं इस चीज को जरूर यूज करती हूँ और बहुत इफेक्टिव होता है। साथ ही साथ जो मैंने आपको मास्क बताया है उसको भी आप या तो वीक में दो से तीन बार यूज करो। अगर आपको बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम है Acne की, आपका स्किन टोन जो है वो अनइवन है, उसको भी ये ठीक करने में बहुत हेल्प करता है। देखिए कोई भी जो स्किन होती है फ्रेंड्स उस पर कोई भी मैजिक एक दिन में नहीं होता है and specially when you switch down to these natural products तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है, बट रिजल्ट्स जो होते हैं फ्रेंड्स वो आपको जरूर दिखेंगे और बहुत लंबे टाइम तक रहते हैं। तो मेरी आज की वीडियो I hope आपको अच्छी लगी हो फ्रेंड्स। दिखने में फेनल सीड छोटी सी होती है बट उसके गुण बहुत सारे होते हैं और आज मेरी वीडियो देखने के बाद I am sure आपको पता चला होगा, you will get inspire. आपके इफेक्ट्स कैसे रहे उसके मुझे जरूर बताइएगा और आगे भी अगर आप ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को झटपट सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलूंगी बहुत जल्द मैं आपसे अपनी अगली वीडियो में एक और ब्यूटी टिप के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे सेफ, नमस्ते, बाय बाय।